SprintUPSC. This is NCERT class twelfth of macroeconomics और इसमें हम लोग सिक्स चैप्टर ओपन इकोनॉमी कर रहे हैं। अब तक की वीडियोस में हम लोगों ने इन टॉपिक्स को डिस्कस करा। अपने सबसे रिसेंट वीडियो में हम लोगों ने देखा कि nominal exchange rate, real exchange rate, near रीर में क्या फ़र्क होता है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो नॉमिनल एक्सचेंज रेट सेटअप हो रहा है कि one dollar is equal to seventy rupees या seventy five rupees whatever it is, वो कैसे हो रहा है। तो शुरू करते हैं टॉपिक के साथ, आज के टॉपिक के साथ, how exchange rates are determined. See, there are three ways of determination of exchange, exchange rates in the market. First one is market mechanism. Free market mechanism से हम लोग डिटरमाइन कर सकते हैं, हम लोग सेट पता लगा सकते हैं कि कितना एक्सचेंज रेट होगा। दूसरा होता है fixed exchange, fixed rate mechanism और तीसरा होता है फ्लोटिंग रेट मैकेनिज्म। ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज़ ने ऐसा ब-, बोलती हैं कि उन लोगों ने वो मार्केट मैकेनिज्म के ऊपर काम कर रही हैं। On paper they have adopted market mechanism, लेकिन रियलिटी में in practice floating exchange rate चल रहा है उन सभी का। मार्केट मैकेनिज्म में क्या होता है, मार्केट मैकेनिज्म में एक करेंसी की डिमांड और दूसरी करेंसी की सप्लाई, मतलब उसी करेंसी की डिमांड और उसी करेंसी की सप्लाई के आधार पे ये पता चलता है कि कितना उसका रेट होगा, कितना उसका प्राइस होगा। यहाँ पे एक मार्केट है जहाँ से आप चीज़ों को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। This is person A, person B and person C. ये तीनों गुड्स एंड सर्विसेज को बाहर बेच रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं। These are, they are exporters and these are their exports. इसके बदले में इनको क्या मिलेगा? इसके बदले में इनको मिल रहा है डॉलर्स। अब डॉलर वो डोमेस्टिक मार्केट में कहाँ खर्च करेंगे? डोमेस्टिक मार्केट में तो उनको कुछ पैसा मिलने वाला नहीं है उसका, या कोई सामान मिलने वाला है नहीं उसका। तो डॉलर को वो एक्सचेंज कराने जाते हैं। डॉलर को किसी को बोलते हैं कि मुझसे डॉलर ले लो और इसके बदले मुझे रुपए दे दो इंडिया में। अब डॉलर के बदले इनको रुपए देगा कौन? रुपए वो देगा जिसको डॉलर की रिक्वायरमेंट होगी। अब डॉलर की रिक्वायरमेंट किस लिए होगी? कुछ लोगों ने शो ऑफ के लिए रखा हो, अपने वॉलेट में ही रखेगा कोई कि मुझे देखो मेरे पास डॉलर है, या फिर जेन्युइन केसेस में किसी को फीस भरनी होगी, विदेश में कोई पढ़ रहा होगा, या फिर किसी को पेट्रोल इंपोर्ट कराना होगा, या फिर किसी को लोन लेना होगा। बहुत सारे पर्पसेस होते हैं जिसके लिए डॉलर की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखिए, ये डॉलर के खरीदार हैं, these are buyers of dollar और these are sellers of dollars. Mainly buyer कौन है? जिसको कुछ इंपोर्ट करना है। इंपोर्टर्स बायर हैं एंड एक्सपोर्टर्स सेलर हैं, क्योंकि उन्हें एक्सपोर्ट करके डॉलर मिला और अब वो उसको कन्वर्ट करके रुपए में लेके आना चाहते हैं और भारत में खर्च करना चाहते हैं। इन लोगों को इंपोर्ट करना है, इंपोर्ट करने के लिए इंटरनेशनल मार्केट में पेमेंट करनी पड़ेगी और पेमेंट जो होती है वो डॉलर्स में हो रही है। तो इस वजह से एक आपको एक चीज़ पता चल जा रही है कि जैसे जैसे इंपोर्ट बढ़ते हैं, डॉलर के बायर्स भी बढ़ेंगे, जैसे जैसे एक्सपोर्ट बढ़ते हैं वैसे वैसे डॉलर के सेलर्स भी बढ़ जाते हैं, ठीक। अब सेलर और बायर एक मार्केट में मिलते हैं, उस मार्केट को हम लोग बोलते हैं फॉरेक्स मार्केट। और फॉरेक्स मार्केट में जो भी रेट सेटअप हुआ, मतलब डिमांड करने वाले और सप्लाई करने वालों की तरफ से कितनी कितनी सप्लाई है, उसके बेसिस पे जो भी रेट सेटअप हुआ उसको हम लोग बोलते हैं एक्सचेंज रेट, कि इतने रेट पे ये बेचने वाले तैयार हो गए कि हम लोग इतने पे बेचेंगे, और बायर लोगों ने कहा कि नहीं इतने पे नहीं, थोड़ा नेगोशिएट करो, थोड़ा नीचे आओ। फिर दोनों की बार्गेनिंग की वजह से हम लोगों को एक एक्सचेंज रेट मिला। इसमें क्या हो रहा है, इसमें केवल और केवल डिमांड हो रही है और सप्लाई हो रही है। कोई भी थर्ड पार्टी, मतलब थर्ड पार्टी का मतलब क्या है, कोई भी गवर्नमेंट का इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ठीक। इसमें central bank, central bank of India नहीं, सेंट्रल बैंक का मतलब है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। हर देश का एक सेंट्रल बैंक होता है, हमारे देश का सेंट्रल बैंक आरबीआई है, ठीक। तो जब मार्केट में यूएस डॉलर के सेलर आ गए और यूएस डॉलर के बायर आ गए in exchange of Indian rupee, और जैसे जैसे फॉरेन करेंसी की जो डिमांड है वो बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे उसकी सप्लाई से जैसे जैसे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे एक्सचेंज रेट भी इंक्रीज होता जाएगा और दूसरी कंडीशन में डिक्रीज होता जाएगा। ये है जब केवल एक्सपोर्टर और इम्पोर्टर मिल रहे हैं या फिर करेंसी रिटर्न करने, करेंसी एक्सचेंज करने वाले मिल रहे हैं केवल। इसमें जब सेंट्रल बैंक इंटरवीन करने लग जाता है तब हम लोग बोलते हैं कि वो फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट हो चुका है। फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट में क्या होता है, देखिए खेल यहाँ भी वही चल रहा है, डिमांड हो रही है एक साइड, सप्लाई हो रही है एक साइड, उसकी वजह से एक एक्सचेंज रेट सेट हो गया। तो ये रेट है इस साइड पे हम लोगों का, यहाँ पे इतना एक्सचेंज रेट मान लेते हैं अभी चल रहा था, ठीक, this is our exchange rate. अब अच्छा, ये डिमांड है आपकी और ये आपकी सप्लाई है। अब होता क्या है, कुछ कारण की वजह से डिमांड अचानक से बढ़ गई, शॉर्टअप हो गई डिमांड। डिमांड शॉर्टअप होने की वजह से अब एक्सचेंज रेट जो हो गया, डिमांड इतनी थी और सप्लाई और डिमांड इतनी इस पोजीशन पे मिल रही है और एक्सचेंज रेट भी फिर उसकी वजह से बढ़ गया। अब आरबीआई को चिंता होने लग जाती है, किसी सेंट्रल बैंक को चिंता होने लग जाती है कि यार ये तो बहुत ज़्यादा एक्सचेंज रेट होता रह होता जा रहा है, तो इसको मुझे कम करना पड़ेगा। कम करने के लिए आरबीआई क्या करता है, आरबीआई या फिर सेंट्रल बैंक ये कर सकता है, एक तरीका तो ये हो गया किसी तरीके से डिमांड को कम कर दे, ठीक है। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि जितनी डिमांड इंक्रीज हुई है उतनी ही सप्लाई भी इंक्रीज कर दे। This is increase in supply, ये सप्लाई है आपकी, उतनी ही सप्लाई इंक्रीज कर दे। जब सप्लाई भी उतनी इंक्रीज हो गई तो फिर से वही एक्सचेंज रेट आ गया, ठीक। तो यहाँ पर हुआ क्या, इसको लेमन लैंग्वेज वाला जो एग्जांपल हम लोगों ने पिछले वाला लिया था उसमें समझते हैं। एक्सपोर्टर्स थे ए बी सी जो कि डॉलर को सप्लाई कर रहे थे, या फिर ये कहें डॉलर के सप्लायर थे, और बायर्स अचानक से B C D E F G इतने सारे बायर्स बढ़ गए, तो डिमांड अचानक से बढ़ गई, जिसकी वजह से इन लोगों ने महंगे में बेचना अपना शुरू कर दिया। क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा है सप्लाई से, तो इस वजह से एक्सचेंज रेट बढ़ता जा रहा है। फिर इस टाइम पे आरबीआई आता है और आरबीआई बहुत सारे डॉलर्स की सप्लाई क्रिएट कर दे रहा है। जब सप्लाई और डिमांड फिर से बराबर आ जाती है तो फिर से वही एक्सचेंज रेट आ आने लग जाता है, ठीक। तो जिस तरीके से कमोडिटी में या फिर कोई सी किसी भी सामान की खरीद बिक्री में काम चल रहा है, वही एक्सचेंज रेट में भी काम हो रहा है। एक तरफ से डिमांड है, एक तरफ से सप्लाई है, डिमांड सप्लाई जब बराबर हो जाएगी तब आपका एक्सचेंज रेट उसी हिसाब से ऊपर नीचे होता रहेगा। क्वेश्चन है कि आरबीआई इसमें इंटरवीन क्यों करना चाह रही है? देखिए, अगर तो एक्सचेंज रेट बहुत ज़्यादा हाई है तो भारत जैसी कंट्री उसके लिए इंपोर्ट्स महंगे हो जाते हैं। अब क्रूड ऑयल जैसे इंपोर्ट्स हैं, क्रूड ऑयल जैसी नेसेसरी चीज़ें हैं जो भारत को इंपोर्ट करनी पड़ती है। अब एक्सचेंज रेट सेवेंटी रुपीज़ से एटी रुपीज़ हो गया तो इंपोर्ट का दाम भी हम लोगों का बढ़ जाएगा। उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से क्रूड ऑयल या फिर पेट्रोलियम या डीजल डोमेस्टिक मार्केट में भी महंगा हो जाएगा। तो बढ़ने का तो नुकसान ये हो जाता है, लेकिन अगर आरबीआई चाहे तो डॉलर की बहुत ज़्यादा सप्लाई क्रिएट करके पूरे के पूरे एक्सचेंज रेट को डाउन भी ले जा सकता है। तो वो क्यों नहीं आरबीआई करता? वो इसलिए नहीं करता है कि अगर मान लेते सेवेंटी से फिफ्टी चला जाता है तो एक्सपोर्टर्स को नुकसान होता है। इसको अभी हम लोग समझते हैं कैसे है। देखिए, ये एक पर्सन है, पर्सन ए, वो कोई एक सामान बनाता है, उसकी जो इंटरनेशनल मार्केट में कीमत है वो वन डॉलर की है और वो वन डॉलर में बेच रहा है। अब वन डॉलर इसको मिला तो जब वो इंडिया में आता है उसको रिटर्न करने के लिए फिर एक्सचेंज कराने के लिए, तो पर डॉलर उसको सेवेंटी रुपी मिल रहे हैं। अब किसी वजह से फॉरेक्स मार्केट में, डोमेस्टिक फॉरेक्स मार्केट में डॉलर की सप्लाई कम हो गई और डिमांड ज़्यादा हो गई, तो अब क्या होगा? अब होगा ये कि डॉलर महंगा हो जाएगा। अब वही सामान उसने बेचा, उसके बेच बनाने में कॉस्ट में कोई चेंज नहीं आया, ठीक है, उसके लेबर चार्ज कुछ भी चेंज नहीं हुआ, बस वो इंटरनेशनल मार्केट में जाता है, वन डॉलर का बेचता है और वन डॉलर कमा के आया इंडिया में, तो उसने देखा कि हमारे जो फॉरेक्स मार्केट है उसमें दाम अब एटी रुपीज़ हो चुका है। तो मतलब उसी सामान पे उसको दस रुपये एक्स्ट्रा अर्निंग हो रही है। अब वो ये काम भी कर सकता है कि उसको वन डॉलर में नहीं बेचेगा, जब उसको पता है कि फॉरेक्स मार्केट में इतना रेट चल रहा है, वो ज़ीरो पॉइंट नाइन डॉलर में बेच देगा या ज़ीरो पॉइंट एट डॉलर में बेच देगा।
ताकि उसका जो सामान है वो ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसका सामान खरीदे क्योंकि वो सस्ते में प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे एक्सपोर्टर्स को फ़ायदा तब होता है जब करेंसी डिवैल्यूएट हो जाती है। कौन सी करेंसी? डोमेस्टिक करेंसी डिवैल्यूएट जब होती है तब एक्सपोर्टर को फ़ायदा होता है। अब इन सभी सिचुएशन को देखते हुए कि इंपोर्ट कितना करना है, एक्सपोर्टर कितने हैं, एक्सपोर्ट कितना करना है, एक्सपोर्ट वाले को ज़्यादा नुकसान ना हो, इन सबको देखते हुए सेंट्रल बैंक ये डिसीजन लेता है कि मुझे एक्सचेंज रेट को किस लेवल पे रखना है। हालांकि एक्सचेंज रेट को डिटरमाइन करने का केवल एक यही तरीका नहीं है, एक्सचेंज रेट और भी बहुत कारणों से ऊपर नीचे होते हैं, केवल डिमांड सप्लाई इसी पे नहीं होता है, गुड्स की खरीद बिक्री पे स्पेकुलेशन इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। स्पेकुलेशन कैसे? स्पेकुलेशन का मतलब ये हुआ कि जो एक्सचेंज रेट है डॉलर का वो अप डाउन होता जा रहा है, ठीक। मान लेते हैं आज सिक्सटी रुपीज़ है, तो किसी को लगता है कि यार सिक्सटी रुपीज़ तो बहुत लो लेवल का एक्सचेंज रेट है, बहुत ही सस्ता हो रखा है डॉलर, फ्यूचर में इससे ज़्यादा ही बढ़ेगा ही, मतलब सेवेंटी रुपीज़ तक ये चला जाएगा फ्यूचर में। तो इस मूवमेंट पे कुछ लोग क्या होता है स्पेकुलेट, जो स्पेकुलेशन करते हैं और जिनका स्पेकुलेशन है कि सेवेंटी रुपीज़ तक जाएगा, वो डॉलर खरीदने लग जाते हैं। तो इन्होंने क्या करा, डॉलर की डिमांड बढ़ा दी इस पॉइंट पे, ताकि जब वो सेवेंटी रुपीज़ का हो तो तब हम लोग इसको बेच के दस रुपये का पर डॉलर हम लोग फ़ायदा ले लें। साथ ही साथ जब लोगों को लगता है कि डॉलर बहुत महंगा है ऑलरेडी और इससे नीचे जाएगा, तो वो डॉलर को बेचना शुरू कर देते हैं। जब वो बेचना शुरू कर देते हैं तो क्या करते हैं, वो सप्लाई बढ़ा देते हैं। तो स्पेकुलेशन की वजह से भी डिमांड और सप्लाई डॉलर की कम ज़्यादा होती रहती है। दूसरा कारण क्या है डॉलर की डिमांड और सप्लाई कम ज़्यादा होने में, वो है interest rate differential. Interest rate differential कैसे? देखिए, रिसेंटली इंडियन मार्केट में भी ये फिनोमिना देखा गया था कि इंडियन मार्केट्स आपको अच्छा खासा इंटरेस्ट देती थी। जो गवर्नमेंट बॉन्ड हैं या फिर जो कमर्शियल बॉन्ड है, कंपनी जो बॉन्ड इशू करती हैं, उन पे जो इंटरेस्ट रेट मिल जाता था वो सेवन परसेंट से लेके एट परसेंट मिल जा रहा था बॉन्ड्स पे। बॉन्ड एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक पेपर इंस्ट्रूमेंट होता है जिस पे लिखा होता है कि इतना पैसा चाहिए हंड्रेड करोड़ और इस पर इतना इंटरेस्ट मैं दूंगा एक साल बाद, ठीक, ऐसे बॉन्ड्स पे। अब फॉरेन में या यूएस में ट्रेजरी बॉन्ड्स जो होते हैं वो वन परसेंट से टू परसेंट तक का इंटरेस्ट देते हैं, या फिर जो बैंक भी हैं, बैंक भी वन से टू परसेंट का इंटरेस्ट चार्ज करती हैं अगर आपको लोन दे रही हैं तो, बड़े इन्वेस्टर्स को, या फिर चार पाँच परसेंट भी कर रही हैं, फोर टू फाइव परसेंट भी कर रही हैं। तो होता क्या है, यहाँ से पैसा सस्ते में उठाया गया और फिर जाके इंडिया में बॉन्ड्स खरीद लिए जाते हैं। तो जो भी डिफरेंस आया, इस डिफरेंस जो यहाँ के डिफरेंस है और यहाँ का डिफरेंस है, इसमें जो मार्जिन है वो चार से पाँच परसेंट का है, पाँच परसेंटेज पॉइंट्स का है। पाँच परसेंटेज पॉइंट्स जो इसका इन्वेस्टर है उसका प्रॉफिट है ये।
कहने का मतलब क्या हुआ, जब यहाँ पे बॉन्ड यील्ड ज़्यादा है और वहाँ पे इंटरेस्ट रेट कम है तो कम इंटरेस्ट रेट पे पैसा लेके आ गए और यहाँ पे अचानक से नए इंडिया के बॉन्ड खरीदने शुरू कर दिए। तो क्या हुआ, यहाँ पे डॉलर्स की सप्लाई बढ़ रही है। बहुत सारे लोग आ गए हैं अपने पैसे को रुपी में कन्वर्ट करना चाहते हैं और रुपी का यूज़ करके वो लोग ये बॉन्ड्स खरीदना चाह रहे हैं जो कि रुपी डोमिनेटेड है। ठीक है, तो एक इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल का भी एक फ़र्क पड़ता है। Then you have income level. जैसे जैसे लोगों की इनकम बढ़ती जाती है वो लोग इंपोर्टेड गुड्स और लग्जरीज में ज़्यादा ध्यान देने लग जाते हैं, तो ज़्यादा इंपोर्ट करने लग जाते हैं। इंपोर्ट बढ़ेगा तो डॉलर्स की डिमांड या फॉरेन करेंसी की डिमांड भी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है, उसकी वजह से एक्सचेंज रेट भी चेंज होने लग जाते हैं। अब पीपीपी थ्योरी एक है, परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी, उसका अगर माना जाए तो एक्सचेंज रेट में जो भी फ्लक्चुएशन होती है करेंसी में, उसका असर प्राइस, कमोडिटी के प्राइस में नहीं पड़ता है। मतलब कैसे, मान लेते हैं एक कप यहाँ पर पचास रुपए का है और यूएस में और इंटरनेशनल जो यूएस डॉलर के साथ जो एक्सचेंज रेट चल रहा है वो one dollar is equal to fifty rupee का चल रहा है, तो यूएस में यही कप आपको वन डॉलर में मिलेगा, मतलब फ़र्क कोई नहीं आया। ऐसा पीपीपी थ्योरी कहती है कि मतलब जो भी एक्सचेंज रेट में चेंज होते रहते हैं उसके हिसाब से प्राइसेस भी चेंज हो जाते हैं। लेकिन इसके लिए एक कंडीशन है, टैरिफ नहीं होना चाहिए, कोई कोटा नहीं होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें नहीं हैं तो एक्सचेंज रेट के चेंजेस का असर कमोडिटी के प्राइस में रिस्पेक्टिव कंट्रीज़ में नहीं पड़ेगा, ऐसा पीपीपी थ्योरी कहती है। हालांकि कितना सही है कितना गलत है वो हम लोगों ने जब नीर और रीर का डिफरेंस देख रहे थे तब उसमें हम लोगों ने पता कर लिया था। अब पेग्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में आते हैं। देखिए इसमें सेंट्रल बैंक पार्टिसिपेट कर रहा है, गवर्नमेंट पार्टिसिपेट कर रही है। फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि जब central bank floating exchange rate system में काम कर रही थी या फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट जब सिस्टम था, तब करेंसी के जो फ्लक्चुएशन बैंड था, डॉलर थोड़ा ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहा था। लेकिन जब एक्सचेंज रेट पेग हो जाता है या फिक्स कर दिया है सेंट्रल बैंक ने, तो फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा नहीं होती, स्ट्रिक्टली एक पॉइंट के आसपास रहेगी। कहने का मतलब ये है, यहाँ पर 80 से लेके 60 के बीच में कहीं भी फ्लक्चुएट हो सकता है आपका करेंसी फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट में, इतने इस लेवल के अंदर एक सेंट्रल एजेंसी उसको मैनेज कर रही है। लेकिन अगर पेग्ड एक्सचेंज रेट है तो सेवेंटी रुपीज़ है और सेवेंटी रुपीज़ से सिक्सटी नाइन चला जाएगा, सेवेंटी वन आ जाएगा, उससे ऊपर नीचे जाने नहीं दिया जाएगा उसको। काम कैसे, अब सेंट्रल बैंक इसको कैसे डिटरमाइन करेगी कि इससे ऊपर नीचे ना जाने पाए? जो सिस्टम वो फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट में यूज़ कर रही थी वही सिस्टम यहाँ पे भी यूज़ करेगी। हालांकि एक दूसरा चांस भी हो सकता है, रुपी की सप्लाई फॉरेक्स मार्केट में वो कम ज़्यादा कर सकती है। ठीक है, रुपी की सप्लाई कम हो गई तो जैसे जैसे डिमांड, जैसे डॉलर्स की सप्लाई कम हो रही है उतना ही मैंने रुपए का भी सप्लाई कम कर दिया, या फिर जैसे जैसे डॉलर के सप्लाई बढ़ती जा रही है उतना ही मैंने रुपए का भी सप्लाई इंक्रीज कर दिया। तो अपने डोमेस्टिक करेंसी की सप्लाई को मैं इंटरनेशनल करेंसी की सप्लाई के साथ मैनेज कर रहा हूँ, फिक्स रख रहा हूँ। इसमें मेरे ऊपर ये बर्डन खत्म हो जाता है कि मुझे डॉलर खरीद के मार्केट में इंट्रोड्यूस करने हैं, डॉलर की सप्लाई को करना है। मैं बाय लॉ फॉरेक्स मार्केट में रुपए की सप्लाई को कम ज़्यादा करना शुरू कर सकता हूँ। तो ऐसी सिचुएशन में सेंट्रल बैंक बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेती है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड स्टांस मेंटेन करती है कि मुझे इस लेवल से करेंसी को ऊपर नीचे जाने नहीं देना है। ठीक है, तो ये सिस्टम, ये डिफरेंस होता है फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट सिस्टम में और पेग्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम में। जब कभी भी सेंट्रल बैंक जब fixed exchange rate system adopt कर रही है और करेंसी ऊपर या नीचे होती है, तब हम लोग उसके लिए जो टर्म यूज़ करते हैं वो होता है रीवैल्यूएटेड और डिवैल्यूएटेड। चाइना की करेंसी कभी अप्रिशिएट और डिप्रिशिएट नहीं होती है, उसकी या तो रीवैल्यूएट होगी या तो डिवैल्यूएट होगी। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा चाइनीज़ गवर्नमेंट का कंट्रोल है कि एक्सचेंज रेट क्या होगा वहाँ पे, और वो रीवैल्यूएट या डिवैल्यूएट करता है। इंडिया जो कि फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट मैकेनिज्म को ऑन इन प्रैक्टिस फॉलो करता है, उसकी करेंसी या तो अप्रिशिएट होती है या तो डेप्रिशिएट होती है। तो ये था हम लोग का एक्सचेंज रेट कि वो कैसे सेट होता है मार्केट में। जब तक हम बाकी के टॉपिक आपके लिए कवर करें एनसीईआरटी के या फिर बाकी स्टैंडर्ड बुक्स की भी, तब तक आप ये काम कर सकते हो, SprintUPSC की ऐप को डाउनलोड करो और उस पर जितना टेस्ट आप प्रैक्टिस करना चाहते हो उतने टेस्ट को प्रैक्टिस करो। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप इंप्रूव होगे, और जितनी ज़्यादा आपकी इंप्रूवमेंट होगी उतनी ही इंप्रूवमेंट आपके प्रीलिम्स के मार्क्स में भी होगी। So UPSC prelims is all about practice, so keep practicing on SprintUPSC app. तब तक के लिए thanks and have a nice day.